हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है उन्हें बहुत बहुत thank you. चलिए तो आज हम पढ़ेंगे यूनिट 11, ठीक है। इसका नाम है Indian Music, यानी कि भारतीय म्यूज़िक। जैसा कि आप सब यहाँ फ्रेंड्स इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स देख रहे हैं ना, इसमें से हो सकता है कुछ इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में तो आप लोगों को पता भी हो, ठीक है। जैसे इसमें देखो एक गिटार दिख रहा है, तबला दिख रहा है और इसमें हारमोनियम है। ये सब इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं फ्रेंड्स, जब कोई म्यूज़िक बजता है तो उसके पीछे आपको ये इंस्ट्रूमेंट सुनाई देते होंगे, ठीक है। चलिए तो अब हम पढ़ेंगे activity number 3, Lata Mangeshkar और लिविंग लेजेंड। देखिए फ्रेंड्स, ए लिविंग लेजेंड का, इसमें लेजेंड का मतलब होता है, लेजेंड उन लोगों को कहा जाता है जो अपने किसी फील्ड में बहुत फेमस होते हैं या बहुत काम कर चुके होते हैं या जिन्हें सब जानते होते हैं। और लिविंग लेजेंड का मतलब ऐसी लेजेंड्स जो अभी जिंदा होती हैं, उनमें से एक है लता मंगेशकर। ये बहुत अच्छे सिंगर हैं, ठीक है। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं। Lata Mangeshkar is one of the most famous singers of the Hindi film industry. Lata Mangeshkar जो हैं वो हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की बहुत ही जाना जाने वाली सिंगर्स हैं। She has sung more than 30,000 songs in 20 different languages. उन्होंने 20 भाषाओं में 30,000 से ज़्यादा गाने गाए हुए हैं। Lata Mangeshkar was born on 28 September 1929 in Indore. Lata Mangeshkar ji का जन्म 28 सितंबर 1929 को इंदौर में हुआ था। Her father Dinanath Mangeshkar was also a famous singer. उनके जो फादर थे दीनानाथ मंगेशकर जी, वो भी एक बहुत ही प्रख्यात गीतकार थे। Lata learn music at a very young age. Lata Mangeshkar ji ने बहुत ही कम उम्र में ही संगीत सीख लिया था। Lata Mangeshkar was very young when her father passed away. Lata Mangeshkar बहुत छोटी ही थी तभी उनके फादर की डेथ हो गई। To take care of her family, अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए Lata acted in 8 films. Lata Mangeshkar ji ने अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए कुल 8 फिल्मों में एक्टिंग भी की, यानी कि काम भी किया। Her first Hindi playback was for the film Aapki Seva Mein. वो पहली फिल्म जिन्होंने, जिसमें उन्होंने काम किया उसका नाम था आपकी सेवा में, जो 1947 में रिलीज़ हुई थी। In 1949 she had 4 major hit films Barsaat, Andaaz, Dulari and Mahal. 1949 में उन्होंने और 4 बहुत ही हिट फिल्में दी, जिनका नाम था बरसात, अंदाज, दुलारी और महल। She sang songs with famous singers like Mohammed Rafi, Kishore Kumar, Mukesh and Sonu Nigam. उन्होंने बहुत प्रख्यात सिंगर्स के साथ गाने गाए जैसे कि मोहम्मद रफ़ी, किशोर कुमार, मुकेश और Sonu Nigam ji. Her success and determination made her one of the most famous women in the industry. उनकी सफलता और डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन का मतलब होता है कि जो काम आप करते हैं ना वो कितना ध्यान से और कितनी दृढ़ता से करते हैं, उसे डिटर्मिनेशन कहते हैं। तो उनके काम करने की इस लगन ने उन्हें हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में सबसे कामयाब महिला बनाया। She is the melody queen of the Indian music world. भारतीय संगीत की दुनिया में उन्हें मेलोडी क्वीन के नाम से जाना गया। Lata Mangeshkar has received many awards. Lata Mangeshkar ji ने बहुत सारे अवार्ड्स लिए। The highest honour among this award was Bharat Ratna. इनमें से जो सबसे बड़ा पुरस्कार था वो भारत रत्न था। भारत रत्न जो होता है ना फ्रेंड्स, वो हमारे इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड होता है, ठीक है। आफ्टर रिसीविंग ऑल this, ये सारे अवार्ड्स लेने के बाद she stopped accepting awards to promote new talents. ये अवार्ड लेने के बाद उन्होंने अवार्ड्स लेना बंद कर दिए जिससे नए लोगों को मौका मिले। She continues to sing even today and perform live also. वो आज भी गाने गाती हैं और लाइव यानी लोगों के सामने परफॉर्म करती हैं। Lata Mangeshkar is truly a living legend of Indian music. सही में लता मंगेशकर एक जीती जागती महान प्रख्यात संगीतकारा हैं हमारी भारतीय म्यूजिक की। ओके फ्रेंड्स, अब हम एक्टिविटी नंबर एट तानारीरी पढ़ेंगे। According to a legend, once the Mughal emperor Akbar heard about the wonderful effect of Raag Deepak. एक बार किसी ने बताया अकबर को, अकबर एक मुगल शासक थे, उनके अनुसार जो राग दीपक होती है वो बहुत ही इफेक्टिव होती है, ऐसा अकबर ने सुना। He was fascinated by this idea and asked his court musician Tansen to sing Raag Deepak, the raag of fire. वो ये बात सुन के इतने खुश हुए कि उन्हें ये आइडिया पसंद आया और उन्होंने अपने जो कोर्ट म्यूजिशियन यानी जो उनके दरबार में संगीतकार थे जिनका नाम था तानसेन, उनसे कहा कि तुम ये राग दीपक गाओ, जिसे द राग ऑफ फायर यानी कि आग लगाने वाली राग भी कहा जाता था। Tansen was a great musician. Tansen एक महान संगीतकार थे। He knew the raag, उन्हें ये राग पता थी, but he also knew, also knew that it will create an intense fire effect in the singer's body. पर उन्हें ये भी पता था कि जो भी सिंगर इस राग को गाएगा, यह राग उसके शरीर में बहुत ज़्यादा तीव्र अग्नि पैदा कर देगी। However since the emperor wanted it he had to sing the raga. और जैसे कि पता है कि महाराज अकबर चाहते थे, इसलिए उन्हें वो ये राग गाना था। Tansen sang it in a wonderful manner. Tansen ने उसे बहुत अच्छे अंदाज में गाया। The effect was such that all the lamps in the courtyard lit up by themselves. जो इफेक्ट था राग का वो इतना अच्छा था कि उस पूरे दरबार में जितने दिए थे वो अपने आप जल उठे। But Tansen's body became so hot, पर जो तानसेन की बॉडी थी ना वो बहुत गर्म हो गई। That he had to sit in the nearby river to cool himself. इतनी बॉडी गर्म हो गई कि उन्हें नदी के किनारे अपने शरीर को ठंडा करने के लिए बैठना पड़ा। However the river water began to boil. फिर क्या हुआ, जो रिवर का वाटर था, पानी नदी का, वो भी गर्म होना शुरू हो गया। And it was clear that Tansen would soon boil to death. और ये तानसेन को पता चल गया था कि अब वो उबल के मर जाएंगे। Tansen knew that the body can be cooled only if someone sings Raag Malhar to bring showers of rain. Tansen को ये पता था कि अब वो तभी ठंडे हो पाएंगे जब कोई राग मल्हार गा दे जिससे कि बारिश हो जाए। He set out on a search to find someone. उन्होंने खोज शुरू की who could sing Raag Malhar to cure him, जो राग मल्हार गा सके और उन्हें ठीक कर सके। In due course he reached Vadnagar in Gujarat. अपनी खोज के दौरान वो गुजरात में एक जगह है वडनगर, वहाँ पहुँचे। Where he found two sisters, जहाँ उन्हें दो बहनों के बारे में पता चला, ताना एंड रीरी। इन दो बहनों का नाम था ताना और रीरी। Who could sing Raag Malhar, जो राग मल्हार गा सकती थी। Tansen asked for their help. Tansen ने उनसे मदद मांगी। They agreed to sing Raag Malhar. वो राग मल्हार गाने के लिए तैयार हो गई टू क्योर हिम, उन्हें ठीक करने के लिए। Tana and Riri were also great musicians. Tana और रीरी जो थी ना वो भी बहुत अच्छी म्यूजिशियन थी। When they sang Raag Malhar, जब उन्होंने राग मल्हार गाया, rain came down in torrents, जो बारिश थी ना वो एकदम झटके के साथ आई। Which cooled Tansen's body and saved his like life. जो तानसेन को उस बारिश ने ठंडा कर दिया और तानसेन की ज़िंदगी बचा ली। ठीक है फ्रेंड्स, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिसे ज़रूरत हो उनके साथ ही वीडियो शेयर करें। Thank you.